हेलो बच्चों, तो आज हम physics क्लास ट्वेल्थ में परमाणु से संबंधित जितने भी जो वस्तुनिष्ठ प्रकार के प्रश्न परीक्षाओं में पूछे जाते हैं उनको बताऊंगा कि कैसे प्रश्न परीक्षा में आते हैं। तो ये हमारा एक पीडीएफ है, हम इसको सॉल्व करेंगे। किसी परमाणु में इलेक्ट्रॉन कक्षा की त्रिज्या एवं नाभिक की त्रिज्या का अनुपात होता है। इलेक्ट्रॉन की कक्षा की त्रिज्या एवं नाभिक की त्रिज्या का जो अनुपात है वो दस की घात पाँच के बराबर होता है। तो हमारा आंसर होगा इसका बी, करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है हमारा, इलेक्ट्रॉन वोल्ट नापता है। तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो है वो ऊर्जा का मापन करता है, ठीक। तो इसका आंसर होगा हमारा सेकंड, सॉरी फोर्थ, ठीक है, ऊर्जा फोर्थ में है। परमाणु में वृत्तीय कक्षा में इलेक्ट्रॉन किस बल के कारण घूमते हैं? परमाणु में वृत्तीय कक्षा में इलेक्ट्रॉन किस बल के कारण घूमते हैं? इलेक्ट्रॉन पर नाभिक के कारण एक बल लगता है और यह बल उसको वृत्तीय मार्ग में गति करने के लिए अभिकेंद्रीय बल प्रदान करता है, तो नाभिकीय बल के कारण, ठीक है। तो हमारा आंसर होगा नाभिकीय बल, करेक्ट है। हाइड्रोजन परमाणु की आयनन ऊर्जा का मान होता है, तो हाइड्रोजन परमाणु की आयनन ऊर्जा का मान होता है तेरह दशमलव छः इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो आप इसको याद रखना, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, तेरह दशमलव छः। अगला प्रश्न है, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की कौन सी श्रेणी दृश्य भाग में पाई जाती है? देखिए ये चार श्रेणियां होती हैं, लाइमन श्रेणी, बामर, पायसन, ब्रैकेट और पांचवी होती है फुंड। तो दृश्य क्षेत्र में पाई जाती है हमारी बामर श्रेणी, तो हमारा सेकंड आंसर होगा। टॉमसन विधि द्वारा ज्ञात किया जाता है इलेक्ट्रॉन का, देखिए जे जे टॉमसन की जो विधि होती थी उसकी सहायता से इलेक्ट्रॉन का विशिष्ट आवेश ज्ञात किया जाता है, यानी ई बटे एम का मान ज्ञात किया जाता है। तो ई आवेश एम द्रव्यमान, तो ई अपॉन एम का मान ज्ञात किया जाता है, ठीक है। तो आवेश एवं द्रव्यमान का अनुपात हमारा आंसर होगा। प्रथम बोर अवस्था में किसी इलेक्ट्रॉन की डी ब्रोगली तरंगदैर्ध्य होती है। प्रथम बोर अवस्था में किसी इलेक्ट्रॉन की डी ब्रोगली तरंगदैर्ध्य होती है, तो डी ब्रोगली तरंगदैर्ध्य उसकी प्रथम कक्षा की परिधि के बराबर होती है, तो हमारा जो फोर्थ आंसर होगा। हाइड्रोजन परमाणु के बोर मॉडल में निम्नतम कक्षा किसके संगत होती है? हाइड्रोजन परमाणु के बोर मॉडल में निम्नतम कक्षा किसके संगत होती है? तो इसमें हो जाएगा हमारा न्यूनतम ऊर्जा, ठीक है, तो हमारा तीसरा आंसर होगा। रदरफोर्ड का प्रकीर्णन प्रयोग निम्नलिखित में से किसके अस्तित्व को सिद्ध करता है? तो रदरफोर्ड के प्रकीर्णन द्वारा यह पता लगाया गया कि परमाणु के अंदर केंद्र पर एक सूक्ष्म स्थान में धन आवेश होता है, जिसको हम नाभिक कहते हैं। तो धनाविष्ट नाभिक का अस्तित्व सिद्ध किया गया था। तो हमारा सेकंड होगा इसमें। परमाणु का नाभिक बना होता है, तो नाभिक बना होता है प्रोटॉन एवं न्यूट्रॉन से, तो हमारा सेकंड आंसर होगा। हाइड्रोजन परमाणु की आयनन ऊर्जा छह इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, तो हीलियम परमाणु की आयनन ऊर्जा कितनी होगी? हाइड्रोजन परमाणु की आयनन ऊर्जा छह इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, तो हीलियम परमाणु की हो जाएगी बारह दशमलव सात पाँच इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ठीक है, तो हमारा थर्ड आंसर होगा। हाइड्रोजन परमाणु की मूल अवस्था में इलेक्ट्रॉन के वेग का परिमाण होता है। बड़ा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, जो होता है एक बटे एक सौ सैंतीस इंटू सी, मतलब प्रकाश की चाल का एक बटे एक सौ सैंतीस बा भाग या एक बटे एक सौ सैंतीसवा गुना होता है, तो सी बटे एक सौ सैंतीस, तो हमारा सेकंड आंसर होगा। निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक ने प्लांक वैज्ञानिक ने क्वांटम सिद्धांत का प्रतिपादन किया था? तो आपने पढ़ा होगा कि प्लांक का क्वांटम सिद्धांत तो प्लांक ने किया था, तो हमारा आंसर होगा प्लांक। हाइड्रोजन परमाणु की मूल ऊर्जा स्तर छह इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, तो एन बराबर थ्री पर ऊर्जा स्तर होगा, तो ये होगा एक दशमलव पाँच इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तो हमारा करेक्ट आंसर है। स्थायी कक्षा की त्रिज्या आर तथा कक्षा की संख्या एन में संबंध होता है, तो जो त्रिज्या होती है वो एन स्क्वायर के अनुक्रमानुपाती होती है। हमारा जो बोर मॉडल के अनुसार त्रिज्या का फॉर्मूला आया था उसके गुणा में एन स्क्वायर आता है। यदि सारी चीज़ों को हम अनुक्रमानुपाती सॉरी नियतांक मान लें तो क्या हो जाएगा, आर अनुक्रमानुपाती एन स्क्वायर, तो सेकंड आंसर होगा हमारा। निम्नलिखित में से किस संक्रमण में तरंगदैर्ध्य न्यूनतम होता है? तो न्यूनतम संक्रमण होगा जब पहली कक्षा से दूसरी कक्षा में जाएगा, तो हमारा जो फोर्थ आंसर होगा। हाइड्रोजन परमाणु के प्रथम बोर कक्षा में इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा माइनस के तेरह दशमलव छह इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, तो दूसरी कक्षा में इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा क्या होगी? तो दूसरी कक्षा में होगी क्या होती है जी, मतलब उसके एन स्क्वायर गुने के बराबर होती है। दूसरी कक्षा में तो ई टू का मान निकालूंगा तो बटे में चार आ जाएगा और चार का इसमें भाग देंगे तो जी आएगा हमारा तीन दशमलव चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तो फर्स्ट आंसर होगा हमारा।
बोर कक्षा की प्रथम तीन त्रिज्याओं का अनुपात, तो त्रिज्या होती है वो कक्षा की क्रम संख्या के वर्ग के अनुक्रमानुपाती होती है।
अरे नहीं बच्चों, इंद्र देव थोड़े नहीं है, वो तो बारिश के देवता हैं।
तो पहली कक्षा के लिए इनकी वैल्यू वन होगी, वन का वर्ग वन रहेगा।
पानी जीवन के लिए अति आवश्यक होता है, इसीलिए हम हर साल यज्ञ के द्वारा इंद्र देव की पूजा करते हैं।
दूसरी कक्षा के लिए इनकी वैल्यू टू हो जाएगी और टू का वर्ग करेंगे तो फोर हो जाएगा। तीसरी कक्षा के लिए इनकी वैल्यू थ्री हो जाएगी, इसका वर्ग करेंगे तो नौ हो जाएगा।
परंतु बाबा, वो तो उनका कर्तव्य है, वो तो भगवान विष्णु के आदेश का पालन कर रहे हैं।
तो एक अनुपात चार अनुपात नौ आएगा।
देखो कृष्णा, ये बहुत पुरानी प्रथा है और हमें इसे तोड़ना नहीं चाहिए।
तो हाँ, सेकंड लास्ट क्वेश्चन हमारा, एक परमाणु या आयन की मूल अवस्था में ऊर्जा माइनस के चौवन दशमलव चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट या हो सकता है, कौन से में होगा?
बाबा, तो होती है। और यमुना की कृष्णा, तुम सही कहते हो, लेकिन ये संभव नहीं है।
ये होगा हमारा हीलियम में। ठीक है, तो थर्ड आंसर होना चाहिए।
हम सदियों से चलती आ रही इस प्रथा को अकस्मात ही बदल नहीं सकते बेटा।
हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की कौन सी श्रेणी दृश्य भाग में पाई जाती है?
परंतु बाबा, क्या हमें राष्ट्रवादी जैसे प्रथाओं को मान लेना चाहिए?
तो यही प्रश्न हमारा पहले भी आया था, तो बामर श्रेणी होगी।
वो तो भगवान इंद्र के इंद्र और सभी देवताओं को शक्ति प्रदान करते हैं।
तो इस तरह हमने परमाणु से संबंधित जो प्रश्न हमारी परीक्षा में आ सकते हैं उनको हमने पढ़ा।
तुम बिल्कुल सही कह रहे हो। सभी देवता भगवान विष्णु के आदेशानुसार काम करते हैं और वैसे भी वेदों में इंद्र के लिए अलग से यज्ञ का विधान नहीं है।
तो बाकी अध्याय के प्रश्न अगले video में बताता हूँ। तब तक गुड बाय, टेक केयर, मिलते हैं फिर नई एक video में। और यदि आपको मेरा video पसंद आया है तो इसको लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें।
हम
तब तक गुड बाय, टेक केयर।
पर्वत।